Class 6th. In this video we are going to solve the worksheet uh, questions of worksheet uh, 9.2 और यहाँ आपका फर्स्ट क्वेश्चन है कि find out whether the following ratios form proportions or not. मतलब ये कह रहा है कि देखिए यहाँ पे एंड लगा हुआ है, तो एंड के पहले वाला जो रेशियो है और एंड के बाद वाला जो रेशियो है दोनों Proportion में है कि नहीं। Proportion मतलब होता है कि दोनों रेशियोज इक्वल हैं कि नहीं है। तो चलिए अब देखते हैं इनको कैसे सॉल्व करेंगे। ये आपका नया नया वर्कशीट है। तो अब ये हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देख लेते हैं यहाँ पे। तो फर्स्ट का ए पार्ट है 2.5 लीटर और इस इसका रेशियो है 2 लीटर के साथ और and rupees sixty ratio rupees fifty, तो ये आपका रेशियो है। तो 2 लीटर का रेशियो 2.5 लीटर का 2 लीटर के साथ है, 60 का फिफ्टी, फिफ्टी रुपीज़ के साथ है। तो देखिए पहले अब यहाँ पे हमें पता करना है कैसे इस मतलब ये दोनों रेशियोज इक्वल हैं कि नहीं है। तो इनको अब हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं 2.5 ratio two ratio double ratio 60 और रेशियो 50। इसको कैसे रीड करेंगे, इसका प्रोनाउंसिएशन कैसे होगा, तो इसका प्रोनाउंसिएशन ऐसे कर सकते हैं कि two point as two point five as two as it is sixty ratio fifty. तो इस तरह से हम इसका प्रोनाउंसिएशन कर सकते हैं। फिर से आप देख लीजिए, two point five is to two as sixty is to fifty, इस तरह से इसका प्रोनाउंसिएशन होगा। अब यहाँ पे हमें ये देखना है कि दोनों इक्वल हैं कि नहीं। तो यहाँ देखिए हमने डबल रेशियो लगा रखा है, तो इसके जहाँ पे आप इक्वल की भी साइन लगा सकते हैं। रेशियो में तो आप जानते हैं इसको हम लोग अपॉन में लिख सकते हैं, तो 2.5 अपॉन टू और ये डबल रेशियो की जहाँ पे इक्वल टू का साइन लगा सकते हैं और 60 अपॉन 50। तो जैसा कि क्वेश्चन में कहा था कि उसको Proportion प्रूव करना है कि प्रपो-, मतलब हमें देखना है कि Proportion में है कि नहीं है। तो अगर ये इन दोनों को हमें मतलब इन डिवीज़न को सॉल्व करने के बाद सिंप्लीफाई करने के बाद दोनों तरफ इक्वल आता है तो हाँ ये Proportion में है, नहीं तो Proportion में नहीं है। तो देखिए यहाँ पॉइंट है, पॉइंट अगर हटा दें तो पॉइंट के बाद एक डिजिट है तो नीचे एक डिजिट बढ़ जाएगा, नीचे आ गया 20। जैसे अगर पॉइंट हटाना रहता है, जैसे पॉइंट वाला है तो थोड़ा सॉल्व करने में डिफिकल्ट होता है, तो अगर पॉइंट हटा देंगे, पॉइंट मतलब ऊपर से पॉइंट हटाएँगे तो नीचे जीरो बढ़ता है, नीचे से पॉइंट हटाते हैं तो ऊपर जीरो बढ़ता है। तो पॉइंट के बाद एक डिजिट था तो नीचे एक जीरो बढ़ गया, यहाँ तो पॉइंट खत्म। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है sixty upon fifty. Now we are going to simplify the fraction. तो both the numbers are divisible by five, तो फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, इधर जीरो से जीरो कैंसिल कर दिया। तो देखिए फाइव अपॉन फोर इधर आ गया और उसके बाद इधर सिक्स अपॉन फाइव आ गया। क्या दोनों इक्वल हैं? No, both the fractions are not equal to each other, दोनों एक दूसरे के इक्वल नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग नॉट इक्वल का साइन लगा दिया। तो अब हम लोग लिखेंगे क्या, तो हम लोग लिखेंगे so 2.5 litre Ratio two litre and rupees sixty ratio rupees fifty are not are not in proportion proportion. तो अब ये दोनों Proportion में नहीं है क्योंकि ये हमें इक्वल नहीं मिला, तो ये आसानी से सॉल्व हो गया। अब देख लेते हैं बी पार्ट इसका। बी पार्ट तो आप लोग सॉल्व करिएगा, हम लोग D part D part solve कर दे रहे हैं। डी पार्ट है इसका ट्वेल्व लीटर, ट्वेल्व लीटर्स का रेशियो है एट लीटर के साथ, और उसके बाद है six bottles ratio four bottles. अब इसका कैसे सॉल्व होगा, तो फर्स्ट ऑफ ऑल इनको हमें रेशियो में बनाना पड़ेगा जैसे यहाँ पे किया था। तो क्या हो जाएगा, twelve ratio eight as it is, six ratio four. अब यहाँ पे जहाँ पे हमने डबल रेशियो यूज़ किया है वहाँ पे हम लोग इक्वल टू की साइन भी यूज़ कर सकते हैं, जैसा कि अभी हमने पहले आपको इससे पहले वाले क्वेश्चन में बताया है। और इसको कैसे रीड करेंगे, तो इसको रीड करेंगे twelve is to eight as C is to four, twelve is to eight as six is to four. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ट्वेल्व अपॉन एट, क्योंकि रेशियो है, रेशियो को तो अपॉन में लिख ही सकते हैं, और इक्वल टू यहाँ पे क्या होगा सिक्स अपॉन फोर। अब दोनों को सिंप्लीफाई करते हैं, we are I am going to simplify these fractions, both the numbers are divisible by four, four two ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा twelve. Now here both the numbers are also divisible by two, तो टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा six. Now what is your fraction, three upon two is equal to three upon two, both the fractions are same. तो हम लोग कह सकते हैं कि ये जो हैं रेशियोज हैं ये Proportion में हैं। तो so twelve litre ratio eight litre and six bottles ratio four bottles are in proportion. तो I hope आपको ये पहला क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नहीं आया तो आप वीडियो को रिपीट करके फिर से देख सकते हैं। तो अब इसमें होमवर्क क्या है, होमवर्क में है बी पार्ट और सी पार्ट। तो B part C part homework है which you have to solve and give the answer in the comment box. Comment box में इसका आंसर लिखिएगा बी और सी पार्ट कॉपी में सॉल्व करके, और आपको ये फेयर कॉपी में सॉल्व करना है। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू, क्योंकि क्वेश्चन नंबर वन तो सॉल्व हो गया, दो क्वेश्चन होमवर्क के लिए भी मिल गए। अब इसमें सेकंड पार्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू का। तो क्वेश्चन नंबर टू में बोल रहा है कि are the following statement true, क्या ये फॉलोइंग स्टेटमेंट ट्रू है, मतलब हमें चेक करना है कि फ्रैक्शन इक्वल है कि नहीं है। तो इसमें हम फर्स्ट पार्ट सॉल्व कर देते हैं। तो फर्स्ट पार्ट क्या है, four ratio six Double ratio eight ratio ten. तो हम लोग क्या करेंगे, जो ये इधर वाला सिंगल रेशियो वाला है और इधर जो सिंगल है इनको अपॉन में लिख देते हैं, और जो जहाँ डबल लगा है वहाँ पे हम इक्वल टू की भी साइन यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ क्या हो गया फोर अपॉन सिक्स, और यहाँ पे क्या हो गया एट अपॉन टेन हो गया, और बीच में इक्वल टू की साइन आ गई। Both the numbers are divisible by 2, 2 2 ज़ा 4, 2 3 ज़ा 6. Both the numbers are divisible by 2, 2 2 ज़ा 2 4 ज़ा 8, 2 5 ज़ा 10. But both the fractions are not same, so we can say that this statement is not true. तो यहाँ पे क्या कहेंगे कि so this statement, uh, this statement is not true, ये स्टेटमेंट ट्रू नहीं है। इसका बी पार्ट भी देख लेते हैं हम लोग। बी पार्ट है 99 KG ratio 45 KG और double ratio rupees 44, single ratio rupees 20। तो ये आपका सेकंड पार्ट है, आपको इसमें सिंप्लीफाई करना आना चाहिए। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा 99 अपॉन 45 और उसके बाद इक्वल टू ओ यस, और उसके बाद आ जाएगा 44 upon 20। Now both the numbers are divisible by 9। 9 की टेबल हम लोग 11 बार जब पढ़ेंगे तो 99 आ जाएगा और 9 5 जा 45 आएगा। ये बताया आपको सिंप्लीफाई करना आना चाहिए। तो यहाँ पे और both the numbers are divisible by 4, तो 4 5 जा 20 और 4 11 जा 44। तो आपका रेशियो क्या बना 11 अपॉन 5 और is equal to 11 upon 5। So both the fractions are same, so we can say that this statement is also, uh, ऊपर वाला तो नहीं ट्रू था तो ये वाला तो ट्रू हो गया। So this statement is true, ये स्टेटमेंट ट्रू हो गया। तो आपका क्वेश्चन नंबर 2 भी यहाँ पे सॉल्व हो चुका है। चलिए अब लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या बोल रहा है कि first, third and fourth terms of proportion, uh, 6, 8, 12 and 108, find the value of A. यहाँ पे देखिए वन, मतलब फोर प्रोपोर्शंस लिखे हुए हैं, मतलब फोर टर्म्स लिखे हुए हैं और उसमें एक टर्म नहीं है पता, उसी को हमें हम लोग को फाइंड करना, उसकी वैल्यू फाइंड, फाइंड आउट करनी है। तो देखते हैं, तो हमारा जो थर्ड क्वेश्चन है उसमें हम लोग को फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे जो हमारा proportion बनेगा, अ, 6 है, ए है, 12 है और उसके बाद 108 है। तो इनको हम लोग लिख लेते हैं।
Six A twelve and one hundred eight are in proportion. ये किसमें है? ये Proportion में है। तो अगर इनको Proportion में है तो रेशियो में हम लोग लिख सकते हैं, तो सिक्स रेशियो ए हो जाएगा और डबल रेशियो क्या हो जाएगा, twelve ratio one hundred eight हो जाएगा। तो ये आपका हो गया। तो इसको हम लोग कैसे रीड कर सकते हैं, इसको रीड करने का फिर से बता देते हैं, six is to A as twelve is to twelve one hundred eight. तो इनको हम लोग पता है सिक्स अपॉन ए हो गया और यहाँ पे is equal to twelve upon one hundred eight हो गया। तो अब इनको हम लोग कर लेते हैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, क्योंकि हमें अभी तक क्रॉस मल्टीप्लिकेशन इसलिए नहीं किया क्योंकि हमें किसी की वैल्यू फाइंड आउट नहीं करनी थी। अगर हमें किसी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, if you want to find out the value of any term, तो we should cross multiply the fraction. हम लोग जो है फ्रैक्शन का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी करेंगे। तो सिक्स का मल्टीप्लिकेशन वन हंड्रेड एट के साथ हो जाएगा और बीच में इक्वल टू की साइन, ट्वेल्व का मल्टीप्लिकेशन ए के साथ हो जाएगा, तो ट्वेल्व मल्टीप्लाई ए। अब क्या करेंगे, six multiply multiply one hundred eight और ट्वेल्व यहाँ नीचे आ जाएगा क्योंकि यहाँ मल्टीप्लाई में है, इधर आके डिवाइड में हो जाएगा। तो यहाँ पे ट्वेल्व डिवाइड में हो गया, उधर क्या बचा, उधर बचा ए। ये कैसे, ये चीज़ ध्यान रखना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हुआ इसका इसके साथ, बीच में इक्वल टू ट्वेल्व का ए के साथ। अब हमें ए की वैल्यू फाइंड आउट करनी थी तो ए के साथ जो भी कुछ है उसको वहाँ से भगाएंगे, और भगाएंगे कहाँ पे, इक्वल टू के उस तरफ ही जाएगा। और इधर ये ए के साथ मल्टीप्लाई में था ट्वेल्व, तो उधर जाके डिवाइड में हो जाएगा। अब ट्वेल्व की टेबल अगर नाइन बार पढ़ें तो वन हंड्रेड एट आ जाता है और बचा सिक्स मल्टीप्लाई नाइन, तो सिक्स नाइन या फिफ्टी फोर, तो ए की वैल्यू क्या आ गई, फिफ्टी फोर आ गई। तो यहाँ पे लिख सकते हैं hence the value of A is fifty four. आपका एक क्वेश्चन भी आसानी से सॉल्व हो गया, इजी क्वेश्चन था। अब उसके बाद हम लोग फोर्थ क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे। तो फोर्थ पार्ट क्या है कि find out the value of R in all the four following proportion. जितने भी Proportion है उसमें हमें जो भी आर है उसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो देखिए यहाँ पे जो फोर्थ का ए पार्ट है, फोर्थ का ए पार्ट में जो क्वेश्चन है वो है four ratio R double ratio ninety ratio forty. तो जैसे अभी हमने ऊपर वाला क्वेश्चन लगाया सेम एज इसको भी सॉल्व करना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फोर अपॉन आर हो जाएगा इज इक्वल टू यहाँ पे हो जाएगा नाइन्टी अपॉन फोर्टी। इसको हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करा लेते हैं, इनका इनसे इनसे फोर का फोर्टी से करेंगे, फोर मल्टीप्लाई फोर्टी और नाइन्टी का किससे करेंगे, आर से करेंगे। अब हमें आर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो नाइन्टी को डिवाइड में भेज देंगे क्योंकि उधर वो मल्टीप्लाई में है, तो अपॉन नाइन्टी हो जाएगा। इधर क्या बचा, इधर बचा आर. तो अब ज़ीरो से ज़ीरो कट हो गया और कुछ और ज़्यादा सिंप्लीफाई नहीं कर सकते, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, यहाँ सिक्सटीन आ गया और नीचे आ गया nine is equal to R. तो आपकी जो वैल्यू आ गई Hence the value of R is sixteen upon nine. तो ये आपकी जो है आर की वैल्यू आ गई। अच्छा सॉरी एक सेकेंड, हमने यहाँ पे क्वेश्चन ही गलत जो है उतार लिया, क्या उसमें थोड़ा सा मिस्टेक है क्वेश्चन में, दिख नहीं रहा था सही से, तो यहाँ पे ट्वेंटी होगा, तो क्वेश्चन गलत हो गया इसलिए आंसर भी हमारा रॉन्ग आया है। तो कोई बात नहीं, क्वेश्चन को सही कर लेते हैं। अब उसके बाद ये भी गलत है, तो यहाँ पे ट्वेंटी था, four ratio R equal to twenty ratio forty. तो अब देख लेते हैं फिर से, तो फोर अपॉन आर हो जाएगा is equal to twenty upon forty हो जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करा लेते हैं, four multiply forty is equal to twenty का मल्टीप्लिकेशन आर के साथ, आर को यहाँ छोड़ के ट्वेंटी को डिवाइड में ले आते हैं, तो four multiply twenty upon twenty is equal to R, तो ट्वेंटी टू जा फोर्टी होता है, फोर टू जा एट, तो आर की वैल्यू आ जाएगी एट। पहले क्वेश्चन गलत हो गया था तो आर की वैल्यू एट आ गई। अब इसी तरह से आप सेकंड, थर्ड और फोर्थ भी सॉल्व कर सकते हैं, तो इसका हम डी पार्ट सॉल्व कर देते हैं, बाकी आपके लिए होमवर्क रहेगा। तो R ratio four double ratio two hundred ratio hundred, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर अपॉन फोर हो जाएगा is equal to two hundred upon hundred हो जाएगा। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करा लेते हैं, तो आर का मल्टीप्लाई हंड्रेड से और is equal to two hundred का मल्टीप्लाई फोर से हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, आर को यहाँ छोड़ के, अब आर को यहाँ छोड़ के इसके साथ हंड्रेड मल्टीप्लाई में उसको उधर भेज देते हैं, तो आर इज इक्वल टू उधर क्या है, उधर पहले टू हंड्रेड इंटू फोर है और नीचे कौन पहुँच गया डिवाइड में हंड्रेड, तो हंड्रेड टू जा टू हंड्रेड, टू फोर जा एट, तो यहाँ पे भी आर की वैल्यू कितनी आ गई, आर की वैल्यू आ गई एट, तो यहाँ पे भी सॉल्व हो गया। अब बाकी के बचे बी और सी पार्ट, तो this is the homework for you which you have to solve, which you, which you have to solve and give the answer in the comment box. तो फोर्थ का <clears throat> बी और सी पार्ट ये आपके लिए होमवर्क होगा। अब बाकी के क्वेश्चंस हम लोग सेकंड वीडियो में सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए आप इसको सॉल्व करिए, जो होमवर्क है उसका क्वेश्चन का आंसर कमेंट में आ, मतलब शो करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.